होग तो है कि तो दप्राइब पिछली विक में चलना था आधी रेंग प्रॉबलम में आज हम खराएगे रिपीटेशन में तो प्राराइं कृपश सब्राइबए प्राइं को जो सवार्तों प्रिकुशुनुणूर। झाल नशाहीं है यहां पर राइक पर यहां पर यहां चैनल डेक्टी जो दिए सेयोंगे अपने पास यह नहां है तो प्रारD यांप एगём यहां पक्राक्णht तो यहां भी rank के decide करेंगे सबसे पहले आपको कैसे trick वालेस बताता हूं उससे तरीकर से नहीं बताता हूं trick वालेस डारेक्ट आसान है छोटा है जल्दी बन जाएगा पहले हम लिखेंगे यहां कहीं लिखेंगे कि भाई यह है book B double O k गश्लवर है फिर हम लिखेंगे इसकी रेंक एसाफ सबसे और समझ में現在 a alar प्लास इसको काड़ दिया न ने स्य 672 ये वान फिर यहां पर यह तोzemहें है फिर फ्लस प्लस यह आपका एक प्लस यह आपका एक कट गया फिर से रैंक करेंगे जीरो और सीधे यहां पर आजाएगा आपका वार्या समझ में फिर इस ओ वर्ड का रैंक कितना है इसके बाद कितने वर्ड है एक दिख रहा है ना तो वन इंटू आपका वन प्लस इसको भी काट दिया अब हम इसको लिखना है ति लास्ट वला बचा है तो वह ने क्या कहा था लास्ट ने सिर्फ वन जोड देना या इसको हमने बोला था आपको याद आता जीरो फेक्टोरि लिखाग़ अच्wegen क浓ं कितने इसमें लेठर बनेंगे इस वक बट्रॉबलम में 24 नहीं बनेंगे बुक में पुल कितने लेटर है इसमें चार तो चार फेक्टोरियल और जो रिपिटेशन होगा उससे दिवाइड कर देंगे तो क्या होगे आपका फोर्फेक्टे रिएल इन्टो चोवीस बटे में दो यानि कुल मिला के बारा बनेंगे और बारा में बुप किस पोजिशन प्यार आएगा इसमें चार फेक्टोरियल की वैलियू आपकी 24 वाइड यूश्य जितने से रिपिटेशन होगा उतने से डिव कि जितने से रिपिटेशन होगा उसको हम क्या करेंगे डिवाइड करेंगे बात समझ आरे ना तो यह रहे गुप का प्रॉब्लम आ गया अगला आवर हम ले आपका एक और कि यसे मालों हमने लिया कोई भी एक और प्रॉब्लम आपका टीक है कि जो भी लिखा हुआ है वह लिक पढ़ना सामासान नहीं मुस्कील हो ताडा रंग लिखा हुआ है अगर इसका अगर इसका निखान मुझके पुट्रा सर गंदा लिए हुए है तो यह आपका इसका हमें रेंग करने किस रेंग पे हैं तो है साथ ट्रिक से चलेंगे फिर से हम भोलेंगे कि सबसे पहले इसको अहां थीकर ट्राइक करो तो पहले तो हम इसको अल्फवेटिकल आडर में लिख लें कितना ए है यहां पर ती तो ए ए ए ए तीनों एक साइगा जाएंगे इसके बाद कौन आएगा है जी आएगा तो फिर यह जाएगा फिर इंहाएगा फिरर आर है फिर टि अईगा नेंए और दो बाद आएगा और फिर इएक ठीक है ना तो फिर आगई क्या ती हम इसको सबसे पहले आडर देनां के शालूं कि सबसे पहले जी रो वर wissen to three four five six seven सेम वाले को सेम साइज लिखा तो पांच के बाद छे इसी के बगल में जाएगा फिर यह साथ होगा अब हमको सबसे पहले टी चाहिए तो टी का कितना है साथ तो साथ यहां लिख दिया हमने साथ इंटो इसके आगे कितने वार्ड है अपने पास साथ हैं गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तो साथ फिक्टोरियल इंटो नीचे में क्या-क्या है एक, दो, तीन, तीन फिक्टोरियल ए है और एक, दो, दो, आर है आरे बाद समझ में नीचे में दो फिक्टोरियल प्लस अब हमने काट दिया, इसके बाद हम फिर करेंगे, फिर से राइंकिंग देंगे, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, लिखेंगे हैं, फिर से 0 से स्टार्ट करेंगे, तो ती खतम हो गया, अब यह इस वाले A को काटा था, यह आपका आगया कितना, 0, 0 into इसके आगे के सारे नंबर, इस A के नंबर है, 1, 2, 3, यानि 6 नंबर है, 6 फेक्टोरियल अपन, आगे में 2 A है, into 2 R भी है, फेक्टोरियल 2, प्लस, फिर हमने इस 0 काट दिया, फिर से हम नहीं सीरे से राइंकिंग देंगे, इसका, 0, 1, फिर यहाँ पे राइंकिंग आएगा, 2, यहाँ पे 3, यहाँ पे 4, यहा इन 2, इसके बाद कितने अब इसको अटा दिया है, यहाँ से यहाँ तक, 1, 2, 3, 4, 5, यानि 5 फेक्टोरियल नीचे में, 1, 2 A है, 1 R है, मतलब सिर्फ फेक्टोरियल 2, बास समझ में आई, अब कौन काट दिया है, यहाँ पे, यहाँ आप काट दिया, फिर मैं सीरे से राइंक इन 2, आपका आगे में इसको अटा दिया, यहाँ से देखा गया, एक, दो, तीन, चार, चार है, तो बस फेक्टोरियल 4 और सब अलग अलग हैं इस बार, तो फिर अब फिर से राइंकिंग इसका दिया, तो इसका राइंकिंग मैं यहाँ से रिखा हूँ, 0, 1, 2, और इस वा इस वाले एक का रैंकिंग 0, फिर यहाँ पे 1, यहाँ पे 2 बागी सब कट गया है, और यह वाला A भी कट जाएगा, क्योंकि R के बाद आज आएगा, यह A तो यह 0 इन 2 फेक्टोरियल 2 प्लस यह भी A कट गया, यहाँ पे 0 और 1, यानि यह 1 इन 2, 1 फेक्टोरियल प्लस लास जीरो हो गया, प्लस 4 इन 2 फेक्टोरियल 5 प्लस यह 0 हो गया, यह 3 इन 2 फेक्टोरियल 3, प्लस यह 0 हो गया, यह 1 हो गया, प्लस यह लास्ट में 1 आगया, आज बाद समझ में, इस वाले पोजिशन पे यह अंसर है इस अपका, आएग नहीं आया है, तो यह आपके इस वाले इसके बात देखने कितना है कि वो तो फिक्स होगया तो उसको मूम करना है बाकि आगे लडिटर सपने आप में प्रम्योटे भोंगे यानि और अरेंग्ज़ होंगे बात समझ में नहीं कि आगे हैं कि आगे में कितने लेटर है उसमें कौन-कौन रिपीट हो रहा है बात समझ में आई कोई दिकत अब आगे बढ़ते हैं पेलिंड्रोम के प्रॉब्लम करते हैं पेलिंड्रोम का मतलब उल्टा सीधा एक समान रेंग में और क्या लिक करोगे रेंग में रिपिटेशन आ गया और नॉन अब बात करेंगे प्रॉब्लम का मतलब यह है उल्टा सीधा एक समान हां उल्टा सीधा एक समान बिल्कों जैसे हिंदी में बोले तो हिंदी में बोले तो जहाज तो वास भूँगिया कि दोनों से मैं इसे ने को यहाँ पर नाया नर देखो पढ़कर कर देखो आखिए अदर या धर ए यहां अरह यह लगा यहां पर रहा है इधर से लिखे तो यह लुख यह देखो तो सभी है क्या मल या लब यह लगा और यहां पर एक यह वाई ए तेखो तो आ गया चाहिए दर से लिखे और अगर लिके तो डेड़ सही है क्या दुनिया का सबसे खतरनाक पिराड़ी हिंदी में तो नहीं आएगा लेकि अगरेजी में आ जाएगा ममी लोगों से पुछना ठीक है तो यह तो यह जो है ममी लोगों से पुछना पता चलेगा तो दुनिया से खतरनाक प्राणी है यह favour खतरनाख प्राणीं तो उसको अपनी प्रावव़म है जब वो साथ होती है 尺ता है यह सब चीजे हैं अब इनको बनाने का तरीका क्या होगा इसमें आप देख रहे हो कि अगर प्रावलम पेलेंड्रोम का है जिसे मालो तील लिटर का पेलेंड्रोम पहली बात यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि यहां पर रेपिटेशन एलाउड होगा रेपिटेशन रहेगा अगर एपिटेशन एलाउड नहीं रहेगा तो मालो कि हमको मालो ती लिटर का परिंड्रोम बनाना है है अगर हमने यहां पेंडाल दिया तो यहां पर आटोमेटिक क्या पढ़ेगा पराशन परेगा पहला और आखरी वाले को सोचना है पहले वाले कुछ जैसा आखरी वाले अपने आप उसी तरीके से बरेगा हुआ है वल्बास मुझे सबके chamber कि दिक्कत में और यह आपका जिसे महान लोग इसमें होता है कि आपका साधाइ सान्मार होंगा है कि अगर मैं 언제 हट्छे बाते होती हैं लेकिन मैं कहूं कि पविप टी लेटर का प्राइदule मनाने तो अपने तरीके सबर सकते हैं अपने पास इसको यानि ती लेटर के नहीं मैं अपसवाल लेता हूँ कि How many way 3-letter pylindrome can be formed तो ती लेटर के बढ़ाना है तो बताओ इस वाले को ती लेटर में इसको भरने का तरीका कितना होगा 26 क्योंकि अलफा बेट कितने होते है 26 तो यह हो कि आपका 26 तो इसको भरने का तरीका कितना हो जाएगा एक क्योंकि इसमें जो भर जाएगा वही उसमें जाना है और इसको भरने का फिर तरीका कितना हो गया सब सब्बाइब है ऊKYंद एग भाष्कि पिलेंडियों में इस सब्सक्राइब एक सब्सक्किन घार वह ब मरता जाएगा इस सब्सक्राइब इसको बढ़ने कितनी तरीक है थे कियो कि जो इसमें मारेगा इसको बढ़ने के दिए सोचना है नहीं है सिर्फ इतने आशर अभी विश्टाइबी क्या है दोनों का स्वें मैं क्या अधा समय नहीं है लेकिन पांच लेटर का पेलेंड्रो बनाना होगा तो बजल जाएगा फा इसको भरने के 26 इसको भरने के एक इसको भरने के एक लेकिन इसको भरने के एक लेकिन इसको भरने के एक लेकिन इसको भरने के फिर से 26 इंटू 26 इंटू 26 सब्सक्राइब करेंगे बस जो इधर से बढ़ेगा सिर्फ इधर के बारें बढ़ने के बारें सोचना आए और लास्ट वाले में क्या भर जाएगा ए बीच में आगे तो उसको अम बर लेंगे 26 तरीके से फिर से आए जबाते है वहां समझ जा रही है क्यार है सब्सक्राइब के पार चाहिए लिएक वां में लिक्के और नहीं वहां आपका वोगा ठीक है तो आप जो रेइंकिंग प्रॉबलम पढ़ें लाए न उसी के ऊपर जड़ा सवाल करते हैं कैसे सवाल बनेगा ठीक है द्यरीज क्वेश्टन लिखते हैं देरेज कि 720 परम्यूटेशन 720 परम्यूटेशन आफ नंबर कुछ नंबर से दे रखी है आफ नंबर वार्न टू थ्री पोर पाइब इस चे अलग अलग नमबर से कुल मिला के 6 फेक्टोरियल पर्मिटेशन बनेगा इस अब साथ सो बीस पर्मिटेशन बनेगा such that such such a way start starting from beginning from starting starting from 1,2,3,4,5,6 and end with end with 6,5,4,3,2,1 मतलब 1,2,3 सही start होके जाएगा और खतम होगा last जो लिटर होगी वो 6,5,4,3,2,1 होगा तो इस केस में then find there are 620 पर्मिटेशन आप 6 डिजिट नमबर इसमें विलिकलो आप 6 डिजिट नमबर ताकि आपको ये भी किलियर रहे कितने डिजिट की नमबर से है 6 डिजिट नमबर तो then find पहला सवाल अगर मैं बोलो कि position then find number number at position at position 124 तेक है अगरा सवाल लेखो कि दूसरा इसमें find find position of position of number मालो कोई सा भी number देता है position of number 321456 321456 इस number का position मताना है कि इस number कौन सी number पर आएगी और इसको बताना है कि इस नमबर पर कौन सा इस वाले position पर कौन सी number आएगी तो सबसे पहले देखो इसके solution देखो बनाते है कैसे बनाए सब्सक्राइब क्या बनाओगे बताओ कि क्या है इसमें कि पहला नंबर जो होगा वह स्टार्ट होगा वार्न टू वार्न टू थ्री फोर फाइफ सिक्स मतलब यह पहला पहला नंबर जो होगा और जो आखरी नंबर होगा और इसको इसके काने का मतला भी है कि अगर पहला नंबर 123456 सबसे छोटी नंबर यह है तो इससे अगली बड़ी नंबर क्या होगी तो 1234565 हो जाएगी अगली बड़ी नंबर इस इस नंबर से बनने वाली फिर उसके अगली नंबर 123645 आएगा और यह पासमन में फिर इसके बाद 123123654 आएगा और नंबर बढ़ रही है और आगे एक है यह आपका 4 ले 1554 항 5656255 si bought four this 5645a 1645 फिर उसके बार है 1456 556 फिर आपका 564 उसे नंबर कमा हर nun और नहों सबसे पहले बता हो च्बशल से हो यहां पर रेंग्प्राेंक कैसे डिसाइट करता हो देखो rank problem से हम कैसे इसको decide करते हैं देखो सब से पहला number पे मैं पहले number पे क्या करूँगा कि one fix कर दूँगा अगर यहां पे तो आगे जो पांच numbers है एक दो तीन चार पांच ये पांच पांच factorial तरीके से कितनी numbers आ जाएंगी 120 क्या हमको कौन सा number चाहिए 124 में की चाहिए क्या 120 को छोड़ दूगा मैं जैसे dictionary में हम आगे की इतने letters को सब छोड़ दे रहे थे 120 नमबर हमारे किसी काम की नहीं है अगली number किस से ही start करोंगा है दो से ही start करोंगा लेकिन इसमें अगर मैं आगे की बात करूँ तो 120 छोड़ नहीं सकते क्योंकि इसी में से कोई एक number होगा आरे बाद समझ में तो पहली number चार number लिखना है 21, 22, 23, 24 नमबर तो पहली number क्या 6 लिटर की बन रही है क्या 1, 2, 3, 4, 5 यहां पर 1, 2, 3, 4, अच्छा एक छुट गया 6 ठीक है फिर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर 6 यहां पर 5 इसका अगली number यही होगी तो यह हो जाएगा आपका 122 वाली number 122 के बाद 133 वाली number जड़ा जाए यह आपका हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 2, 1, 3, 5, 4, 6 आई बाद समझ में कितना number हो गया 122 अब फिर अगली जो number होगी वही 124 वाली पोजिशन वाली होगी एक, दो, तीन, चार और यहां साइद एक पांचे हो जाएगा 213, 5, 6, 4 यह वाली number कौन से हो जाएगी 124 प्लेस वाली यही exact answer हो जाएगा आपसे बोलाओगा किता में चार आपसन में से एक आंसर यह रहेगा 213, 5, 6, 4 आया समझ में अब जो second सवाल पुछा है यह पुछा है कि find position आप इस number का position क्या होगा यह पुछा क्या है कि इस number के कौन सी position होगे तो यह तो बहुत आसान हो जाएगा आपको दिखरा होगा ठीक है तो अपने को पता करना है 3, 2, 1, 4, 5, 6 का क्या आपका rank होगे कौन सी position होगे हम कहेंगे कि भाई कोई बात नहीं पहले 1 से start होने वाले जितने आपकी 5 factorial 1, 2, 3, 4, 5 जितने भी 5 factorial के words है याई 20 वो skip मार देना है छोड़ देना है फिर अपने को किस से start करवा देना है आपका 2 से जैसे ही हमने 2 से start करवाया 1, 2, 3, 4, 5 और यह आपके आपके 6 2 से start करके भी जितने आपके 5 factorial numbers होंगी वो सब को फिर से हम छोड़ देंगे फिर आपका 3 से start होगा और luckily आपके 3 से वाले में ही ये आपका 3 से 1, 3 वाला number चाहिए चाहिए आगे 1 को fix कर दिया बाकी जो 4 factorial के numbers हैं उनको फिर से हमने उड़ा दिया यानी 24 number तो फिर से उड़ा दिया फिर 3 के बाद आपका पहला number आएगा 2, 2 तक के चाहिए 3, 2 वाला चाहिए इसके बाद अगला number automatically आएगा इससे बड़ी number एक आएगा फिर इसके बाद एक वाला भी चाहिए फिर 4 आएगा वो भी चाहिए 5 आएगा वो भी चाहिए और फि पाएंगे कि नहीं हम लोग किसी भी तरह का इसमें उल्ले की कौन से पॉजिशन पर कौन सा नंबर होगा तो हम सब लोग आप लोग डिसाइड करके बता देंगा बात समाज में आ रहा है कोई दिक्कत अपने को नहीं तो आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा आब और सब को कि भी पर्मेटेशन इंपने नंटिसन या दें तो देख उः पकम मीनेशन में पहले से नोटेशन बात कर लेता हूं नोटेशन क्या क्या था यह उपर अभी तक पहले इंड्रोम लिखा हुआ है यह पहले इंड्रोम कोई मतलब नहीं है तो यह आपका यह आपका यह आपका पहला नोटेशन फेक्टोरियल अगर एन था तो उसका मतलब न इंटू एन माइनस ओनियंटू सब करते करते वन तक जा रहा था ठीक है दूसरा अगर एनसी आर का मतलब था सेलेक्शन आफ क्या था सेलेक्शन आफ और तिंस आउटाफ कितने मेंसे out of n things n में से r things का selection और अगर n pr मैंने बताया था कि n pr is itself a two way process यानि ये क्या था n c r into r factorial मतलब selection of r things and r चीजों का आपका arrangement यानि आपका चौथे नमबर पर अगर मैं ये भी लिखूँ कि factorial r का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है arrangement of arrangement of r items at r places यानि r जगा पे r item को बैठाने का तरीका आपका होता है factorial r आप समझ मैं रही है नम अगर suppose इसी क्रम में मैं थोड़ा सा मैं थोड़ा सा आगे बढ़ रहा हूँ इसी क्रम में अगर मैं मानलो इसके लिखते रहा आप साथ साथ चौथे क्या पाचे नमबर पे मैंने मानलो आपके सामने factorial 10 लिखा क्या लिखा factorial 10 जिरा इसको ध्यान से देखना मैंने लिखा इसको लिख सकता हूँ अब यहां से मैं काम कर दिया कोई दिखत इसमें नहीं है ने अच्छा इन सम्मे से कितना कंक्या कामं कर लिया हूँ 2 कितने 2 कामं किया 2 यहां से एक आया एक यहां से आयेगा कितने 2 आयेगे 2 की पावर? 5 क्या बचेगा? वहां यहां पे तू यहां पे थ्रे यहां पे और यहां पे 5 इंटू यह 1 इंटू 3 इंटू 5 इंटू 7 इंटू 9 अरे बाद समझ मैं अच्छा बता ना यह 2 की पाउर 5 इंटू यह 5 फे तू यह लिखा है क्या इंट्व यह 1 इंट्व 3 इंट्व 5 इंट्व 7 इंट्व 9 अगर मैं यह को हूँ कि First 5 odd First 5 odd natural number मैंने आपसे बोला मैंने आपसे बोला प्रोड़क्ट आप First 5 odd natural number is equal to तो आपके पास आएगा 1 into 3 into 5 into 7 into 9 बोले यही आएगा और इसकी वेल्यू देखो तो फेक्टोरियल 10 अपान 2 की पावर 5 into फेक्टोरियल 5 उपर में आ रही है क्या और यहारे कि नहीं बास समझ में रहा है अगर मैंने मालों की पुछ लिया फर्स्ट 10 और नेच्राल नंबर का फेक्ट की प्रोडेक्ट क्या होगा तो फर्स्ट 10 के लिए क्या फेक्टोरियल 20 अपान 2 की पावर 10 into 10 फेक्टोरियल हो जाएगा की पावर एन इंटू एन फेक्टोरियल इंटू 1 इंटू 3 इंटू 5 इंटू 7 इंटू डॉट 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 तू एन माइनस वन बोलो समझ में आई बात होगी है नहीं होगी कोहीं दिक्कात और आकव्य माल रसी सवाल में पूछ दिया आपसे प् blond आप ऑसथा ऑप साथे नंबर प्रद् Cum bueno chart और यह बस यहीं पर खतम होता है प्रूडज अपшего म॥ा 20 a fill रिजह नंबा पर नेचुरल नमबर इस इकोल टो कितना हो जाएगा तो हम कहेंगे टू की पावर यानि इसकी पूछने का मतलब है 1 इंटू 3 इंटू 5 इंटू डॉट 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 निन्यानवे तक पूछ रहा है भई सुरू के 50 मतलब निन्यानवे तक पूछ रहा हो जाएगा फेक्टोरियल 100 अपान तू की पावर 50 इंटू 50 फेक्टोरियल बोलो यही आंसर हो जाएगा यह डाइरेक्ट आंसर लिख सकते हैं अपने बास और जाम में पूछता है तो डाइरेक्ट हम लोग पूंसर लगा सकते हैं थीक है के समझा दे रहे कहें लेत यह एक सवं सवाल है आपके पास मैंने लिखा ध्यान से देखो ध्यान से देखो पूर्चो OW पैक्टोरियल सव बराबर मैंने लिखा 2 की पावर 5 इंटू माल लो कुछ मैने लिखा M, लए two ki power N into M लिखा, तो कि पर M into N लिखा, where मैने लिखा, where M is equal to product of all odd, all odd natural number, प्रड़ेक्ट आफ और ने चर्वन नंबर्स सबस्कूद इन देन फाइंड वयलुयू आफ इन नकी इन की वयलु फइंड करनी है धित्रू की पावर में चड़ा है उसकी वैवलो फइंड करनी है करोगे आप ठीक है कि मिला कि कि अधिये कितने टू है कि तने आदमी थे तो कितने टू है यही है ठीक है बस कितने एंगे फशास नहीं आए गेंगे एनके वेलु बहुत ज़्यादा आएगे देखो फेक्टोरियल 100 को हम लिखेंगे 2 इन्टू 50 तू इन्टू की पावर 50 इन्टू 50 फेक्टोरियल इन्टू 1 3 5 .99 तक सही है फिर हम लिखेंगे 2 की पावर 50 और इसको 50 को लिखेंगे रुखो अब इसको इतने ना देदे हैं बहुत मुस्किल हो जाएगा हमें बार बार देखना तो इसको इतना और फिर मैं 50 फेक्टोरियल को अलग से कर रहा हूँ ठीखेंगे इसको की पावर यह 2 इन्टू 25 लिख सकता हूं इस इकोल टू की पावर 25 इंटू 25 फेक्टोरियल इंटू फिर से आएगा 1, 3, 5, dot, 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 49 तक आएगा ना, 49 तक, फिर आपका, अब यहां पे फिर अपने पास फेक्टोरियल 25 आया हुआ है, अब फेक्टोरियल 25 को, इसको तोड़ना मुस्किल हो गया, तो 25 इंटू 24 लिख द इंटू 2 की पावर 12 इंटू, फेक्टोरियल 12 इंटू 1, 3, और जाते आदे थे इस तक, बोल जाएगा क्या, साहिए, और जो देखो, यह 20 अब फिर फेक्टोरियल 12 आया, फेक्टोरियल 12 को मैं लिख सकता हूँ, टू इंटू 6, यह जाएगा, टू की पावर 6 इंटू 6 फे इंटू 4 इंटू 3 इंटू, क्या, वन 3 फाइफ, बोला सही है साह, लेकिन फिर फेक्टोरियल 3 भी है, फेक्टोरियल 3 को 2 इंटू 3, भोला लिख सकता हूँ, सिर्फ इस में, देखो, एक 2 यहाँ पे, टूटल नमबर, आप 2 कितना है, टोटल नमबर, आप 2, यही तो और दस-बाईस, बाईस और यहां पे पचशीज कितना हो गया और सहह का सहे तालिस और पच्शास रहे नैंटी सेवेंर कितने है nad То कि पावा एक्चुल में नैंटी सेवेंर इन्टू यानि फेक्टुरियल 100 को मैं लिख सकता हूं टू की पावा नैंटी सेवन इन्टू बाग टीक है तो यह आप उतुभाध की नइवा थी वाथ एक्स्पनेट वाला दूसरे टरंब पता हूंगा में बिल्कुल दूकर आओगा तिक है ना तहीं आपकर एक करीका ओगा हारी यहारी वाद समझ में ठीक है उसके वाद से हम कर जह een टोल टार ला ऑना इप ईसमोनेट के हाँ, ओके, बाई बाई